सो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको कैपकट के ऐसे टॉप फाइव ट्रेंडिंग टेम्पलेट्स बताने वाला हूँ, जो अभी इंस्टाग्राम पर काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहे हैं। Then अगर आप भी उन टेम्पलेट को यूज़ करके अपने इंस्टाग्राम के लिए रील बनाओगे तो गाइस डेफिनेटली रील्स वायरल होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेज है। तो टेम्पलेट्स गाइज आपको आगे वीडियो में देखने को मिल जाएंगे। Then editing का प्रोसेस ही आपको बता दूंगा कि किस तरीके से आप उन टेम्पलेट को यूज़ करके अपनी रील्स को क्रिएट कर सकते हो। तो डेफिनेटली गाइज आपको वीडियो जरूर यहाँ पे पसंद आएगा। अगर पसंद आ जाता है then आप भी अपनी रील्स बना सकते हो प्रॉपर ट्रेंडिंग वायरल टॉपिक पे। तो वीडियो को लाइक कर देना। Then अगर इसी तरीके की और इंटरेस्टिंग आपको वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो चैनल को भी यहाँ पे सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइस चलते हैं हम अपनी मोबाइल स्क्रीन पर ताकि मैं आपको बता सकूँ कि कौन से हमारे यहाँ पे ट्रेंडिंग कैपकट टेम्पलेट्स है, ताकि आप अपनी एडिटिंग स्मूथली यहाँ पे कर सको।
सो गाइज आपको यहाँ पे आना है। Then guys आपको यहाँ पे सबसे पहले अपने एक वीपीएन को डाउनलोड करके रख लेना है। आप प्ले स्टोर से जाके वीपीएन को डाउनलोड कर लेना। तो हम यहाँ पे सुपर वीपीएन यूज़ कर रहे हैं, तो आपको सबसे यहाँ पे पहले वीपीएन को कनेक्ट करना है। तो वीपीएन आपको इसे यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हो। वीपीएन की मदद से गाइज हम यहाँ पे अपनी एडिटिंग करने वाले हैं, यानी जो एप्लीकेशन है वो वीपीएन की यहाँ पे मदद से रन कर सकती है इंडिया में। तो हमने वीपीएन कनेक्ट कर लिया है। Then अब आपको कैपकट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। तो कैपकट एप्लीकेशन को आप कहीं से भी जाके डाउनलोड कर सकते हो। Then guys अब बारी आती है यहाँ पे हमें अपनी वेबसाइट को खोलने के लिए। तो इसके लिए हम गाइज यहाँ पे एक गूगल ऑप्शन पे आएंगे। Then Google पे आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है। तो यहाँ पे हम गूगल पे क्लिक करते हैं और हम यहाँ पे अपनी वेबसाइट को सर्च करते हैं। वेबसाइट है गाइज हमारी यहाँ पे MS Editing, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Then इस वेबसाइट को आप सर्च करोगे तो गाइज कुछ इस तरीके का ऑप्शन मिलेगा जहाँ पे आपको फर्स्ट वाली वेबसाइट नजर आ रही है, इसी पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरीके से डेस्कटॉप वर्जन में आपको ये वेबसाइट यहाँ पे शो हो जाएगी। तो देख सकते हो इस पर कितने सारे आर्टिकल्स हैं। Then काफ़ी अच्छी गाइस वेबसाइट है, आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप की एडिटिंग्स यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो हम यहाँ पे कैपकट की बात करते हैं तो कैपकट की एडिटिंग यहाँ पे होएगी। अब हमें क्या है, इसको मोबाइल वर्जन में करना है। तो कॉर्नर पे थ्री डॉट है, थ्री डॉट पर गाइज हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और थ्री डॉट पर क्लिक करके इस वेबसाइट को हम यहाँ पे रन कर देंगे अपने मोबाइल डेस्कटॉप वर्जन में। तो ये मोबाइल में यहाँ पे खुल जाएगी। तो कुछ इस तरीके से मोबाइल में भी आप देख सकते हो वेबसाइट का इंटरफेस कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। अब गाइज आपको ऊपर की तरफ ही आना है और वहाँ पे गाइज एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको यहाँ पे सर्च का, यानी सर्च वाला ऑप्शन आपको ऊपर की तरफ देखने को मिल जाएगा। तो ऊपर की तरफ हम यहाँ पे और स्क्रॉल करते हैं। Then यहाँ पे सर्च वाला ऑप्शन है MS Editing के बराबर में। यहाँ पे गाइज हमें सर्च करना है सिंपली कैपकट। आपको यहाँ पे कैपकट टाइप करना है और कैपकट टाइप करके यहाँ पे आपको सर्च कर देना है। तो ये गाइज कुछ इस तरीके के यहाँ पे कैपकट के जो भी टेम्पलेट्स है, टॉप फाइव टेम्पलेट्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। किसी भी तरीके को टेम्पलेट यूज़ करके आप यहाँ पे अपनी एडिटिंग कंप्लीट कर सकते हो। तो हम यहाँ पे फर्स्ट वाले टेम्पलेट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से गाइज हम इसी की एडिटिंग करके आपको बताने वाला है। ये वाला टेम्पलेट अभी ट्रेंडिंग में काफ़ी ज़्यादा वायरल है। अगर आप इस पर रील बनाओगे तो डेफिनेटली वायरल होने के चांसेस है। तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं इस वाले टेम्पलेट्स के ऊपर।
सो गाइस यहाँ टेम्पलेट्स में हमने क्लिक किया, then कुछ इस तरीके से यहाँ पे इंटरफेस आया टेम्पलेट का। Then अब नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे, आप देख सकते हो इस टेम्पलेट को image CapCut template, Emjay Squad TAMPLATE है गाइस, जो काफ़ी ज़्यादा अभी ट्रेंडिंग में बना हुआ है। नीचे की तरफ हमें स्क्रॉल करना है, then ये कुछ आर्टिकल्स यहाँ देखने को मिलेगा। Then इसका आपको डेमो एक वीडियो देखने को भी यहाँ पे मिल जाएगा, आप चाहो तो प्ले करके देख सकते हो। Then नीचे की तरफ और हम यहाँ पे स्क्रॉल करते हैं, जहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा use template in CapCut. Red colour के बॉक्स में आपको मिल रहा है, इस पे जस्ट आपको टैप करना है और टैप करते गाइज आप यहाँ पे रिडायरेक्ट हो जाओगे आप अपने कैपकट एप्लीकेशन के अंदर। आपको ध्यान रखना है कि आपका वीपीएन यहाँ पे ऑन होना जरूरी है। Then आपको अनेबल नेटवर्क ऑप्शन आ सकता है, आपको एक दो बार ट्राई करना है। Then यहाँ पे हम ट्राई करते हैं तो देख सकते हो हम यहाँ पे वापस आ चुके हैं। Then आपको कुछ इस तरीके का वीडियो देखने को मिल जाएगा। अब आपको यूज़ टेम्पलेट वाला ऑप्शन नजर आ रहा है ग्रीन कलर के बॉक्स में, सिंपली गाइस आपको वहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे गाइज आप वहाँ पे क्लिक करोगे तो आप रिडायरेक्ट हो जाओगे आप अपने फ़ोन की गैलरी के अंदर। तो यहाँ पे हम इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं यूज़ टेम्पलेट पे। Then हम यहाँ पे रिडायरेक्ट हो चुके हैं अपनी गैलरी के अंदर। अब आपको अपने एल्बम या फोटोज़ को सेलेक्ट करना है, तो ऑलमोस्ट आपको 12 फोटोज़ की ज़रूरत पड़ेगी। तो गाइज हम अपनी यहाँ पे जो भी बेस्ट 12 फोटोज़ हैं उनको हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ से गाइज हम वन वन करके सारी फ़ोटोज़ को हम यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। आप भी अपनी फ़ोटोज़ को यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। Then अब आपको ये फ़ोटोज़ यहाँ पे ऐड हो चुकी है। ऐड होने के बाद में गाइज अब आपको यहाँ पे प्रीव्यू का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। प्रीव्यू पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो गाइज आपको आपका ये वीडियो शो हो जाएगा। Then कुछ इस तरीके से आपका वीडियो देखने को मिल जाएगा। तो ये वीडियो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अगर आप इसमें कुछ एडिटिंग करना चाहते हो या फोटो रिप्लेस करना चाहते हो तो जस्ट आप नीचे फोटोज़ पे टैप करके उसको एडिट पे क्लिक करके उसको रिप्लेस भी आप इजीली यहाँ पे कर पाओगे। तो वीडियो गाइज आप देख सकते हो काफ़ी कमाल का यहाँ पे बन चुका है। तो एडिट पे क्लिक करके आप फोटोज़ रिप्लेस कर सकते हो। Then आपको ऊपर एक्सपोर्ट का ऑप्शन नज़र आ रहा है, एक्सपोर्ट पे।